आज का हमारा टॉपिक है the earth from class fifth. यह हमने पढ़ लिया, ये टॉपिक सारा कल हमने इसके न्यू वर्ड्स किए थे। आज हम इसका रिकैप पढ़ेंगे। रिकैप मीन जो भी हमने इस चैप्टर में पढ़ा उसका एक छोटा सा रिकैप, मतलब उसके बारे में हम फिर से थोड़ा शॉर्ट शॉर्ट में याद रखेंगे। Seen from the space the earth look like a mass of land sea and air. कहते हैं जब हम स्पेस से देखते हैं तो अर्थ जो होती है वो कैसी दिखती है, एक मास, एक मिट्टी के गोले के जैसी। The study of earth is called geology. जो भी हम पढ़ते हैं अर्थ के बारे में, जो भी स्टडी करता है उस स्टडी को हम बोलते हैं geology. The earth is organized into three main layers, crust, mantle and core. कहते हैं जो अर्थ है उसके थ्री लेयर्स होते हैं, एक होता है क्रस्ट, फिर होता है मेंटल, फिर होता है कोर। ये जब हमने अर्थ का पूरा स्ट्रक्चर पढ़ा था उसमें हमने हर एक लेयर के बारे में पढ़ा था कि वो किससे बना होता है। Mountains are formed by the movement in the earth crust. कहते हैं कि जो अर्थ के क्रस्ट में जो मूवमेंट होते हैं, जैसे वॉल्केनो इरप्शन होता है तो वो जो फिर लावा ठंडा हो जाता है, वहाँ पे रॉक बनता है, उसकी वजह से क्या बनते हैं, mountains. One of the way in which mountains are formed is through a process of volcano action. मैंने अभी आपको बोला कि जब वॉल्केनो इरप्ट होता है तो वो जो लावा वहाँ से निकलता है गर्म लिक्विड जैसा, वो जब ठंडा होता है तो उससे भी माउंटेन्स बनते हैं। Earthquake occur when large masses of rock slip past each other suddenly. कहते हैं अर्थक्वेक के हाँ, क्या होता है जब बहुत बड़े बड़े रॉक्स आपस में स्लिप करते हैं तो उसकी वजह से अर्थक्वेक होता है, मतलब ज़लज़ला आता है, भूकंप। Seismograph is an instrument for detecting earthquake. मैंने बोला ये एक इंस्ट्रूमेंट होता है जिससे क्या हम अर्थक्वेक के आने का पता कर सकते हैं और अर्थक्वेक का क्या स्पीड थी वो भी बता सकते हैं। The axis of the earth is tilted. कहते हैं जो एक्सिस होती है अर्थ की वो क्या होती है, tilt. The rotation of the earth on its axis causes day and night. जब अर्थ अपनी एक्सिस पे रोटेट करती है तो वो क्या बनाती है, दिन और रात। Seasons are caused by the tilt of the earth axis and revolution of the earth around the sun. कहते हैं सीजन्स कैसे होते हैं, मैंने हमने कल ही पढ़ा ये सीजन्स के बारे में। अर्थ का जो मूवमेंट रहता है सूरज के इर्द गिर्द, तो उसके ही जो मूवमेंट की वजह से क्या होता है, सीजन्स चेंज होते हैं। The days and nights are equal at the equator. कहते हैं इक्वेटर पे जो दिन और रात होते हैं वो बराबर होते हैं क्योंकि वहाँ पे सूरज की रोशनी कंटिन्यूसली पड़ती रहती है। Seasons affect the lives of plant. ये भी हमने पढ़ा कि सीजन्स इफ़ेक्ट करते हैं हमारी लाइफ पे भी, प्लांट्स की लाइफ पे, क्योंकि कभी गर्मी होती है तो हमें गर्मी के अकॉर्डिंग अपने आप को आ, करना पड़ता है, लाइट कपड़े पहनने पड़ते हैं, फ़ैन, कूलर, एसी चलाने पड़ते हैं, ठंडा पानी पीना पड़ता है, ठंडा ठंडा खाते हैं, जूस, आइसक्रीम, ये सब चीज़ें खाते हैं। तो वैसे ही सर्दी आती है तो सर्दी में हमें क्या करना पड़ता है, गर्म कपड़े पहनने पड़ते हैं, हीटर्स यूज़ करने पड़ते हैं, गर्म चाय, कॉफ़ी, दूध, ये सब पीना पड़ता है। ऐसे ही अलग अलग सीजन्स में, बरसात के मौसम में भी अलग चीज़ें देखनी पड़ती हैं। तो ऐसे ऐसे होता है कि सीजन्स जो होती हैं हमारी लाइफ पे इफ़ेक्ट करती हैं, हमारा लाइफ स्टाइल सारा चेंज होता है सीजन्स की वजह से।
Eclipse of the moon and the sun occur due to the shadow caused by the earth and the moon respectively. कहते हैं जो इक्लिप्स होता है, जो ग्रहण होता है, चंद्र ग्रहण या सूरज का ग्रहण जो होता है, वो किसकी वजह से होता है? शेडो की वजह से, अर्थ या मून की। जब अर्थ आती है बीच में तो तो चंद्र ग्रहण होता है, जब चंद्र आता है तो ऐसे ही ग्रहण दोनों मतलब एक दूसरे की छाया जब पड़ती है तो उससे क्या होता है, या तो सूरज ग्रहण होता है या तो क्या होता है, चंद्र ग्रहण होता है। ये अब इंपॉर्टेंट पॉइंट्स है ताकि जो आपकी, जो आपने ये चैप्टर पढ़ा उसको आप अच्छे से याद कर सके। इन इंपॉर्टेंट पॉइंट्स को याद रखने से भी आपको ये याद रहेगा कि हमने चैप्टर में क्या पढ़ा है। ये एक आपके लिए एक रिवीजन की तरह है। उसके बाद है क्वेश्चन आंसर्स। ये क्वेश्चन आंसर्स बहुत ईजी है। हम, ये आपने जो भी पढ़ा है उसका ही है। जैसे study of earth is called geology, earth is organised into three main layers. ये सारा कुछ आसान है, आप इसको आराम से कर सकते हैं। आप ये करोगे, अगर आपको नहीं समझ आएगा तो हम आगे इसको करेंगे। Thank you.